इसका उपयोग एक्निक पिंपल्स, कील, मुहासे की समस्या में उपयोग किया जाता है और इसका उपयोग ब्लैक एक्निक और वाइट एक्निक की समस्या में उपयोग किया जाता है। और जैसे कि अगर किसी के चेहरे पे पिंपल्स या एक्निक की समस्या रहता है, वो चेहरे पे हो जाता है, तो उसके निशान को हटाने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। और इस क्रीम का उपयोग किस प्रकार की दिक्कत, किस प्रकार की समस्या या फिर स्किन से रिलेटेड किस प्रकार की दिक्कत, किस प्रकार की समस्या रहती है, तब डॉक्टर के द्वारा ये क्रीम प्रेस्क्राइब किया जाता है, यानी अप्लाई करने के लिए स्किन पे बताया जाता है। इसको लगाना कैसे होता है, एक दिन में इसे कितनी बार लगाना होता है, इसका डोज क्या होता है, इसका साइड इफ़ेक्ट क्या होता है, ये पूरा जानकारी आज हम आपको हिंदी में बताएंगे। जैसे कि एक्निक तथा पिंपल्स की समस्या अगर किसी के फेस पे हो जाता है तो उस समस्या को ठीक करने के लिए डॉक्टर के द्वारा ये क्रीम प्रेस्क्राइब किया जाता है। और जैसे कि आपने देखा होगा कील, मुहासे, पिंपल्स, एक्नी की समस्या अगर किसी के चेहरे पे हो जाता है तो वो छोटे छोटे उसके चेहरे पे दाने के जैसे हो जाते हैं। एक जगह से दूसरी जगह, यानी सर के साइड में, मत्थे के साइड में, नाक के साइड में हम कह सकते हैं, कभी कभी पूरे फेस पे आपने देखा होगा कि एक्निक और पिंपल्स की समस्या हो जाता है, तब उस समस्या को ठीक करने के लिए, यानी उस पिंपल्स और एक्नी की समस्या को जड़ से ठीक करने के लिए डॉक्टर के द्वारा ये क्रीम प्रेस्क्राइब किया जाता है स्किन पर अप्लाई करने के लिए। और जैसे कि अगर किसी के स्किन यानी त्वचा पर हम कह सकते हैं कि वाइट एक्निक की समस्या रहती है या फिर ब्लैक एक्निक की समस्या रहती है, तो उस एक्नी की समस्या को, इन दोनों एक्नी की समस्या को ठीक करने का काम ये क्रीम करता है। और जैसे कि आपने देखा होगा जब किसी के चेहरे पर यानी फेस पर, स्किन पर पिंपल्स या फिर एक्नी की समस्या हो जाता है तो वहाँ पर आपने देखा होगा पिंपल्स एक्नी की समस्या जब ठीक हो जाता है तो वहाँ पर दाग पड़ जाते हैं, दाग धब्बे के जैसा निशान पड़ जाता है। जहाँ पर पिंपल्स और एक्नी की समस्या रहता है तो उस दाग धब्बे यानी पिंपल्स और एक्नी की समस्या जब रहती है तो वहाँ पर जब ठीक हो जाता है पिंपल्स और एक्नी की समस्या तो वहाँ पर उसका निशान पड़ जाता है। तो यानी उस निशान को मिटाने का काम ये क्रीम करता है। यानी पिंपल्स और एक्नी की समस्या जब रहती है तो उसका जो निशान रहता है उस निशान को ये मिटाने का काम ये क्रीम करता है। ये क्रीम डॉक्टर के द्वारा पिंपल्स और एक्नी की समस्या में मुख्यतः काफ़ी ज़्यादा प्रेस्क्राइब किया जाता है। डॉक्टर के द्वारा आपने देखा होगा कि जब किसी के स्किन पर वार्ट यानी हम एक प्रकार से कह सकते हैं कि मस्सा की समस्या हो जाता है, तो वो मस्सा एक तरीके से आपके स्किन पर वो छोटे छोटे दाने पड़ जाते हैं, वहाँ पर वो फैलने लगता है, एक प्रकार से वो ज़्यादातर टच करने से होता है। तो उस समस्या में भी डॉक्टर के द्वारा ये क्रीम स्किन पर अप्लाई करने के लिए दिया जा दिया जाता है। ये क्रीम इस समस्या को एक प्रकार से जड़ से ठीक करने का काम करता है, यानी बम्स की समस्या को पूरी तरह से ये ठीक करता है। ये क्रीम डॉक्टर के द्वारा बम्स की समस्या में ये क्रीम काफ़ी ज़्यादा प्रेस्क्राइब किया जाता है। और जैसे कि इस क्रीम का उपयोग अगर किसी व्यक्ति को सिलिकोसिस नाम की एक बीमारी हो गया हो तो उस बीमारी में भी डॉक्टर के द्वारा ये क्रीम अप्लाई करने के लिए दिया जाता है। ये समस्या पैरों में और हाथों में खासकर ज़्यादा देखा जाता है। आपने देखा होगा जो बहुत ज़्यादा जूता पहनते हैं या बहुत ज़्यादा शूज़ पहनते हैं तो उसकी वजह से उनके एक प्रकार से हम कह सकते हैं तलवे के साइड में, तलवे के पंजे के साइड में वहाँ पर कठोर हो जाता है। एक तरीके से जो स्किन होती है ना वहाँ पर एकदम टाइट टाइट हो जाता है। और कई बार आपने देखा होगा कि जो लोग जिम करते हैं उनके पंजे के उंगलियों के साइड में आपने देखा होगा छोटे छोटे एक तरीके से दाने पड़ जाते हैं, गट्ठा सा हो जाता है, जो एक स्किन होता है वो छोटे छोटे कठोर हो जाता है, यानी कड़ा सा हो जाता है। तो उस समस्या में भी डॉक्टर के द्वारा ये क्रीम अप्लाई करने के लिए दिया जाता है। इस समस्या को हम सेलुलिस कहते हैं। तो सेलुलिस समस्या को भी ये ठीक करने का काम ये क्रीम करता है। डॉक्टर के द्वारा इस क्रीम का उपयोग इस समस्या में भी काफ़ी ज़्यादा प्रिस्क्राइब किया जाता है। और इस क्रीम का उपयोग स्किन को लाइट करने के लिए भी इस क्रीम का उपयोग किया जाता है, डॉक्टर के द्वारा प्रिस्क्राइब किया जाता है। और जैसे कि आपने देखा होगा कि जब किसी के गर्दन के साइड में हम कह सकते हैं वहाँ पर जो उनका स्किन होता है वो ब्लैक कलर का हो जाता है, तो उस समस्या में भी डॉक्टर के द्वारा ये क्रीम अप्लाई करने के लिए दिया जाता है। मलेस्मा नाम की बीमारी की समस्या में डॉक्टर के द्वारा ये क्रीम प्रिस्क्राइब किया जाता है। इस समस्या में क्या होता है, स्किन पर रेड कलर के पैचेस हो जाते हैं, तो इस समस्या में भी डॉक्टर के द्वारा ये क्रीम प्रिस्क्राइब किया जाता है। ये समस्या आपके गाल के साइड में हो सकता है, गाल के दोनों साइड में, या फिर हम कह सकते हैं नोज के साइड में हो सकता है, ना, नाक के साइड में हो सकता है। तो इस समस्या को ये क्रीम जड़ से ठीक करने का काम करता है। चलिए अब हम आपको बताते हैं इस क्रीम में क्या कंपोजिशन यानी क्या साल्ट पाया जाता है। जैसे कि इस क्रीम में जो साल्ट पाया जाता है सैलिसिलिक एसिड ऑइंटमेंट होता है इस क्रीम का साल्ट। चलिए अब हम आपको बताते हैं ये क्रीम का साइड इफ़ेक्ट क्या-क्या देखा गया है। जैसे कि जो इस क्रीम का साइड इफ़ेक्ट होता है, अगर ये क्रीम आप अपने स्किन पर अप्लाई करते हैं तो आपको वहाँ पर रेडनेस की समस्या हो सकता है, वहाँ पर जलन की समस्या हो सकती है, भभक के जैसा महसूस हो, हो सकता है एक तरीके से, और हम कह सकते हैं वहाँ पर आपको खुजली के जैसा भी महसूस हो सकता है आपके स्किन पर। अगर ये सारी समस्या दिखे तो तुरंत ये ऑइंटमेंट यानी ये क्रीम आप तुरंत बंद कर दें और अपने डॉक्टर या फार्मासिस्ट से तुरंत संपर्क करें। चलिए अब हम आपको बताते हैं ये क्रीम आप अपने फेस पर अप्लाई कैसे करना है। जैसे कि ये क्रीम लगाने से पहले सबसे पहले आप अपने स्किन को धुल लें, यानी हम कह सकते हैं पानी से आप अपने स्किन को धुल लें। धुलने के बाद में साफ तौलिया में आप अपने स्किन को पोंछें। उसके बाद में आप ये क्रीम आप अपनी उंगली में लेके आप अपने स्किन पर अप्लाई करें जहां पर आपको समस्या। ये क्रीम अलग-अलग स्ट्रेंज में आता है और इस क्रीम का जो स्ट्रेंज होता है ये एक प्रकार से समस्या और दिक्कत और परेशानी को देखते हुए डॉक्टर ये क्रीम प्रेस्क्राइब करते हैं। इसके अलावा यदि आपको और कोई दिक्कत और कोई समस्या है तो एक बार अपने डॉक्टर या फार्मासिस्ट के पास आप जाएं, आप अपनी दिक्कत परेशानी बताएं। उसके बाद में कोई भी मेडिसिन कोई भी क्रीम उपयोग करें। कभी भी आप कोई भी मेडिसिन कोई भी क्रीम खुद से उपयोग ना करें।